Hello friends, this Deepak Singh और आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे HORNBILL FESTIVAL के बारे में। ये टॉपिक काफ़ी न्यूज़ में चल रहा है। एक्चुअली नागालैंड में काफ़ी ज़्यादा क्राइसिस चल रहा है। वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर एलिगेशंस है कि उन्होंने इनोसेंट सिविलियंस को मार दिया है। तो काफ़ी सारे इश्यूज चल रहे हैं। पहले तो ये चल रहा है कि कौन सी ट्राइब्स हैं जिनका कंटेक्स्ट है, किस कंटेक्स्ट में किस टाइप्स के लोगों को मारा गया है, इस पे प्रीलिम्स के रिलेटेड एक क्वेश्चन बन सकता है। फिर what is the real crisis, जो नागालैंड का इशू है, स्टेटहुड का है, वो क्या क्राइसिस है, बॉर्डर टेंशन्स क्या है, उसके ऊपर चल सकता है, क्वेश्चन बन सकता है। एथनिक टेंशन्स के ऊपर चल सक, बन सकता है। तीसरा है एफ्स्पा के बारे में, arm forces special power act जो है उसके ऊपर भी एक क्वेश्चन बन सकता है। एंड लास्टली HORNBILL FESTIVAL है। ये तो आपका प्रीलिम्स रिलेटेड टॉपिक है। तो अगेन जो नागालैंड जो के जो क्राइसिस हुआ है उसकी हम एक लेक्चर सीरीज लॉन्च करेंगे जिसमें तीन चार हम लेक्चर इसमें कवर करेंगे। एफ्स्पा का टॉपिक जो मैं कवर करूंगा वो मैं अपने अलग लेक्चर में करूंगा, नेक्स्ट लेक्चर में करूंगा, तो उसे भी आप रेफर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स हम पढ़ते हैं HORNBILL FESTIVAL के बारे में। इस टॉपिक को हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि रिसेंटली अभी इसी बैकग्राउंड में to show solidarity with the people, with the civilians, इस फेस्टिवल को उन्होंने कैंसिल कर दिया गया है। ठीक है, इनफैक्ट सबसे बड़ा नॉर्थ ईस्ट का प्रोमिनेंट फेस्टिवल है, नागालैंड का तो सबसे बड़ा फेस्टिवल माना जाता है। तो इसमें क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं कि HORNBILL FESTIVAL कहाँ पे सेलिब्रेट करा जाता है, कौन सी बर्ड के ऊपर है, ग्रेटर हॉर्नबिल है। और ये भी मतलब मैं आपसे अगर पूछूं कि ग्रेटर हॉर्नबिल को कौन कौन सी स्टेट ने, ग्रेटर हॉर्नबिल को कौन कौन सी स्टेट ने स्टेट बर्ड डेजिग्नेट करा हुआ है, और उसका ग्रेटर हॉर्नबिल का अभी इस टाइम पे आईयूसीएन स्टेटस क्या है, 2018 में कुछ और था, अभी रिसेंटली मतलब 2018 तक कुछ और था, अब उसके बाद चेंज कर दिया गया। तो ये सारे कंटेक्स्ट में कुछ ना कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, तो अब हम HORNBILL FESTIVAL के बारे में पढ़ते हैं। पहले तो कंटेक्स्ट बता देते हैं। I will be covering in a three C approach, contemporary, concise and comprehensive. तो कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट क्या है कि जो मॉन डिस्ट्रिक्ट है वो आपकी नागालैंड में, it observed a shutdown in the in protest against the killing of 14 civilians by the security forces. Assam Rifles का टॉपिक भी मैं वो भी डिस्कस करूंगा इसमें कि असम राइफल्स का वैसे भी ड्यूअल कंट्रोल है, वो भी मैं आप डिस्कस करूंगा। वो आप नागालैंड के जो क्लैशेस हैं उसकी सीरीज में आप देख लीजिएगा। Well, the state government called off the ongoing HORNBILL FESTIVAL as a mark of respect to the deceased. जो ट्वेंटी सेकेंड एडिशन था, जो हर साल आपका सेलिब्रेट करा जाता है, पिछले साल तो बहुत ही आपके ज़्यादा ही वो कहते हैं ना धूमधाम से ज़्यादा नहीं मनाया गया था ग्रैंड लेवल पे ड्यू टू पेंडेमिक। इस साल बहुत ज़्यादा ग्रैंड लेवल पे सेलिब्रेट करा जा रहा था, but in spite of that, in spite of being a such a prominent festival, जो अभी रिसेंटली आपका दिसंबर एक दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हुआ था, विच The second 22nd edition of the uh, annual event started on December 1st, 2021 and this coincides with the आपका जो स्टेटहुड ऑफ नागालैंड उसके साथ आपका कंसाइड करता है। ठीक है, अब हम इस फेस्टिवल के बारे में बात कर लेते हैं। इस तरीके से लोग आपका पार्टिसिपेट करते हैं। अब इस फेस्टिवल को क्या कहा जाता है? It is also called as the festival of festivals. तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसकी, इंपॉर्टेंस uh, है इसकी। नॉमेनक्लेचर इसकी बात करें, so it is named after the bird Indian hornbill which is displayed in the folklore of most of the states type. There are 9 hornbill species in India, of which great hornbill is the most famous. ठीक है, तो जो इंडिया में जो हॉर्नबिल्स मिलती हैं उनके नाम पे आपका करा जाता है। आपकी 9 हॉर्नबिल स्पीशीज इंडिया में मिले जाते हैं, जिसमें से ग्रेट हॉर्नबिल सबसे फेमस है, सबसे प्रोमिनेंट है। तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, सारे स्पीशीज के बारे में तो नहीं करेंगे, याद करना भी रहेगा नहीं, because we have to follow a smart work, smart approach follow करनी पड़ेगी हार्ड अप्रोच या फिर हार्ड वर्क की जगह। ये फेस्टिवल का वेन्यू क्या है, क्या है? It is held at Naga heritage village in Kisama, which is about 12 kilometre from Kohima in Nagaland. इसकी ड्यूरेशन क्या है? It is annually held from first to ten December, जो मैंने आपको बताया था, which coincides with the statehood. The fest, the first festival was held in 2009, 2000, जो 2000 में आपका सेलिब्रेट करा गया था। और ये कौन सी डेट के साथ मैंने आपको बताया था? The date marks the date जब नागालैंड को स्टेटहुड मिली थी 1963 में। तो दिसंबर 1 के आसपास आपको वहाँ पे नागालैंड को अपना स्टेटहुड अचीव करा था। तो उसी कंटेक्स्ट में, इसी बैकग्राउंड में इस डेट से आपका स्टार्ट करता है। और ये पहली बार आपका 2000 में सेलिब्रेट करा गया था। वेन्यू मैंने आपको बता दिया कि Naga heritage village in Kisama, which is about 12 kilometre from Kohima. तो किसामा करके है, अगर वो पूछे एग्जैक्टली, अगर बिल्कुल पिन पॉइंट करके पूछे तो किसामा में सेलिब्रेट करते हैं, कोहिमा में नहीं। इसे ऑर्गेनाइज कौन करता है? It is organise by the state tourism and art and culture department of the government of Nagaland. तो ये एक स्टेट फेस्टिवल है, यानी कि इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कोई रोल नहीं है, या फिर कोई एनजीओ रोल प्ले नहीं करती इसे, आपकी ये स्टेट डिपार्टमेंट आपका रोल प्ले करता है। ऑब्जेक्टिव इसका क्या है कि एक तो ट्राइबल कल्चर जो है उसको प्रोमिनेंट आपका, क्योंकि शोकेस करना नेशनल लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो नागाज आपकी बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ ट्राइब्स हैं, तो उनके बीच में सॉलिडारिटी आपकी प्रमोट करना। इस फेस्टिवल की की हाईलाइट्स क्या है? It includes showcasing the traditional Naga morungs exhibition, ये इसका की एक फीचर है, एंड द सेल ऑफ जो भी उनकी art, craft, food, song and dance shows होते हैं, जो प्रॉपर एक फेयर होती है, उस तरीके से इसमें सारी इसकी चीज़ें इंक्लूड करी जाती हैं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसका जो एस्पेक्ट है वो है organising the Hornbill international rock festival.
ठीक है, जहाँ पे लोकल एंड इंटरनेशनल नेशनल आपके जो रॉक बैंड्स हैं वो परफॉर्म करते हैं। तो ये भी पूछ सकते हैं हॉर्नबिल इंटरनेशनल रॉक फेस्टिवल आपका किस फेस्टिवल के दौरान आपका सेलिब्रेट करा जाता है, कहाँ पे सेलिब्रेट करा जाता है, तो ये आपका HORNBILL FESTIVAL ऑफ नागालैंड है, वहाँ पे सेलिब्रेट उसके अंदर इंक्लूड करा जाता है। अब हम बात करते हैं इस ब्यूटीफुल बर्ड के बारे में जिसका नाम है ग्रेट हॉर्नबिल। मैंने आपको बताया था इंडिया में नौ हॉर्नबिल के स्पीशीज मिले जाते हैं, उसमें से जो फेमस, जो सबसे फेमस है, जो सबसे रिकॉग्नाइज्ड आपका स्पीशी है वो है आपका ग्रेट हॉर्नबिल। ये आप देख सकते हैं ये इसकी बीक है और उसके ऊपर ये इसकी कवरिंग है जिसका वैसे कोई ज़्यादा यूज़ नहीं है। तो बहुत ज़्यादा कलर है इसके, ब्लैक हो गया, वाइट हो गया, उसका येलो हो गया, तो ये सब आपकी काफ़ी सारी आपकी इसके फीचर्स हैं। तो ये आपने बर्ड वैसे कहीं ना कहीं तो देखी ही होगी जब भी इंडिया में बर्ड्स के बारे में करते हैं। तो as I said initially while explaining the HORNBILL FESTIVAL that there are nine hornbill species in India, of which great hornbill is the most famous. इसका साइंटिफिक नेम है, ये पूछ सकते हैं, UPSC पूछती भी है। साइंटिफिक नेम है ब्यूकेरस बिकॉर्निस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। कॉमन नेम इसका क्या है? Concave casqued hornbill. Concave casqued इसका मतलब है ये जो कैस्क है आपका C A S Q U E D, ये आपका कैस्क है, ये इसकी बीक है, ये इसका कैस्क है, ठीक है। ये इसका सबसे प्रोमिनेंट फीचर है और जिसका कुछ काम नहीं है, सिर्फ डेकोरेटिव पर्पस के लिए। ऐसा नहीं कि इन्होंने अपने आप लगा लिया है, मतलब इनका पार्ट है, बट आज तक इसका कोई यूज इसका डिस्कवर नहीं कर पाए सारे आपके साइंटिस्ट, ठीक है। तो इसको और किस नाम से कहा जाता है? हो सकता है ग्रेटर हॉर्नबिल के नाम से, ग्रेट हॉर्नबिल के नाम से ना क्वेश्चन पूछे, वो पूछे concave casqued hornbill, great Indian hornbill और ग्रेट पाइड हॉर्नबिल। तो ये सारे एक ही नाम है सबके, ठीक है। और इसका साइंटिफिक नेम है ब्यूकेरिस बाइकॉर्निस। इसकी रेंज देख लेते हैं, मैप से आपको देखना में आसानी रहेगी। तो मेनली आपका जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है, साउथ ईस्ट एशिया जो पूरा आपका जाता है, एशियन कंट्रीज है, वहां पे आपका ग्रेट हॉर्नबिल की रेंज है and it also extends a bit to the Himalayas. But इसकी जो अलग से एक और रेंज है वो आपकी वेस्टर्न घाट्स है। तो यहाँ पे आपका जो केरला आता है, जब मैं आपको बताऊंगा कि केरला की स्टेट बर्ड है ये, केरला की स्टेट बर्ड है, तो इस वजह से क्योंकि केरला में भी इसके स्पीशीज मिलते हैं, तो वेस्टर्न घाट हो गया। बाकी पूरे इंडिया में वैसे कोई नेचुरल इसकी रेंज नहीं है। अगर हाँ इसको घूमी घूमी करना है, इसको अगर थोड़ा मन कर रहा है कि चलो भाई थोड़ा घूम के आ जाते हैं, राजस्थान में क्या चल रहा है और मध्य प्रदेश में क्या चल रहा है, सब कुछ है, राजस्थान तो नहीं जाएगी क्योंकि पूरी उनको वेजिटेशन चाहिए होगी, ज़्यादा डेंस वेजिटेशन चाहिए होती है, इस वजह से वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, टेम्परेचर का भी रहता है। तो ये जो आपका जो हिमालयन फुटहिल्स है और फिर साउथ ईस्ट एशिया करते करते आपका, और साथ में जो आपका वेस्टर्न घाट है, तो हिल्स हैं यहाँ पे, डेंस फॉरेस्ट है, तो वहाँ पे आपकी ये रेंज है, ठीक है। तो it is found in the Indian subcontinent and South East Asia.
The bulk of the population of great hornbill, मैं अगेन मैं फ्रेंड्स आपको एक चीज कहना चाहता हूँ, हम सिर्फ ग्रेट हॉर्नबिल के बारे में बात कर रहे हैं, बाकी सारे हॉर्नबिल के स्पीशीज के बारे में बात नहीं कर रहे। The bulk of the population is found in India where it is restricted to the Himalayan foothills, hill forest in north east India and disjunctly the west evergreen forest of western India. यानी कि वेस्टर्न घाट के अगर हम बारे में बात करें, ये क्वेश्चन बन सकता है इसमें कि वो ईस्टर्न घाट में, चलो नॉर्थ ईस्ट तो पता है, हिमालयाज भी हो गया, इस पे एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन बन सकता है मेरे हिसाब से। वो पूछ सकते हैं यहाँ पे कि कहाँ कहाँ पे मिलता है, तो आपका हो गया नॉर्थ ईस्ट के हिमालयाज, नॉर्थ ईस्ट हो गया, हिमालयाज हो गया, फिर वो पूछ सकते हैं कौन सी घाट, ईस्टर्न या वेस्टर्न, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है वेस्टर्न घाट। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट के पास है तो चलो यहाँ से थोड़ा सा इसी तरीके से ईस्टर्न घाट में मिलते हैं। तो जो इसकी जो मेन रेंज है वो आपकी नॉर्थ ईस्ट इंडिया, हिमालयाज और आपका वेस्टर्न घाट है, और उसमें केरला में भी आपका इसका जो स्पीशी है, ठीक है। इसके की फीचर्स के बारे में बात करें तो बड़ी इसकी लंबी उम्र है, सिर्फ दुआओं के चक्कर में नहीं लेकिन वैसे भी काफी लंबी उम्र है इसकी। And it lives for nearly 50 years in captivity. Diet की बात करें, it is predominantly frugivorous. Frugivorous का मतलब है फीडिंग ऑन फ्रूट। ऐसे हो सकता है कि आपको वैसा लगता हो कि चलो फ्रूट्स खाते हैं, पर ये टर्म ना पता हो तो इसलिए मैंने इंक्लूड कर लिया यहाँ पे। फ्रूगिवोरस स्पीशी है, but it is an opportunist and will prey on small mammals, reptiles and birds. तो जो स्मॉल मैमल्स हो गए, रेप्टाइल्स हो गए, बर्ड्स हो गई, थोड़ी ये हैवी और वैसे आपकी लंबी बर्ड है आपकी ग्रेट हॉर्नबिल, तो इन सब पे भी फीड कर सकती है। मैं एक मूवी देख रहा था साहिब बीवी और गैंगस्टर, उसमें एक जो हीरोइन है वो रणदीप हुड्डा से क्वेश्चन पूछती है, कहते हैं वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन, तो वो सोचता है और आंसर देता है मौकाटेरियन। मौकाटेरियन कहती क्या? तो मौकाटेरियन का मतलब है कि जैसा जो मौका मिले वैसा मैं खा लेता हूँ। तो देखा जाए तो ये भी एक मौकाटेरियन ही है। वैसे तो फ्रूट्स खाती है ये, पर उसके बाद अगर मौका मिलता है, ठीक है, तो फिर वहां पे आपके मैमल्स, रेप्टाइल्स, बर्ड्स उनको भी खा लेती है, ठीक है। तो ये बिल्कुल अपॉर्चुनिस्ट है, बिल्कुल एक मौकाटेरियन ये आपकी स्पीशी है, ठीक है। लेकिन जो इनका सबसे प्रोमिनेंट फीचर है, जो इनका की हाईलाइट है, इनका डिस्टिंक्टिव फीचर है, वो इनकी केस कैस्क है इनकी, ठीक है। तो जो इनकी bright yellow and black casque on top of its massive bill, ये जो मैंने आपको बताया था, ये जो बिल है जिसको वो यूज करके किल बिल बन जाती है, तो ये इनकी आपकी है, and this is the casque. तो ये जो है ना आपका देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैकिश सा कलर है, फिर यहाँ पे येलोइश सा है, तो ये इसका की फीचर है इसका।
ठीक है। The casque appears U-shaped when viewed from the front and the top is concave. इसी वजह से मैंने आपको बताया था, इसका एक और नाम मैंने आपको बताया था कि इसका क्या नाम है, कॉन्केव कैस्ट हॉर्नबिल, ये आपका साइंटिफिक नेम है। तो सारे इंटरलिंक्ड हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ बिना ऐसी कुछ नाम रख दिए, किसी फीचर के ऊपर ही नाम रखा गया है, तो इसी वजह से, ठीक है। तो इसी वजह से एंड द टॉप इसके जो है, the casque appears U-shaped when viewed from the front and the top is concave with two ridges along the sides that form points in the front. The casque is hollow, oh sorry, the casque is hollow and serves no known purpose. तो जैसे होता है ना कि अपेंडिक्स के बारे में भी कहते हैं ज़्यादा कोई खास उसका पर्पस पता नहीं है, ह्यूमन बॉडी में एग्जिस्ट कर रहा है, तो ये हॉर्नबिल का वैसे कुछ फीचर्स उसके चलो पता चल गए हैं कि चलो उसका थोड़ा बहुत कुछ काम है, पर ज़्यादा कुछ ज़्यादा अभी भी नहीं पता। तो इसी तरीके से आपका ये जो कैस्क है तो ये आपका हॉलो है। है मैंने हेलो बोल दिया था, वो हेलो आपका वो गौतम बुद्धा के पीछे जो होता है वो हेलो होता है, ये हॉलो है मतलब खोखला, अंदर कुछ है नहीं, ठीक है। और ज़्यादा कुछ इसका की पर्पस भी नहीं पता। इसका स्टेटस देख लेते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैं कहूँगा इसमें आईयूसीएन स्टेटस, यानी कि आपका जो होता है International Union for Conservation of Nature जो रेड लिस्ट बनाता है, ठीक है। तो पहले इसको कहा जाता था नियर थ्रेटेंड था, अब लेकिन क्या हुआ है कि हैबिटेट लॉस लॉस काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, हंटिंग हो रही है, तो इसकी वजह से इसका स्टेटस अब अपग्रेड कर दिया या फिर डिग्रेड कर दिया, जो भी है, मतलब इसको वल्नरेबल डिक्लेयर कर दिया गया है, ठीक है। On the IUCN red list of threatened species, it is पहले इसका नियर थ्रेटेंड था, नियर थ्रेटेंड यहाँ थोड़ा सा लाइट था, अब वल्नरेबल कर दिया है, ठीक है। यानी कि थ्रेट था लेकिन थोड़ा बहुत ही थ्रेटेंड था, लेकिन अब वल्नरेबल हो गया है। क्यों? क्योंकि इसका हैबिटेट लॉस हो रहा है और पोचिंग हो रही है, इसकी हंटिंग हो रही है, इसकी कैश के लिए, इसकी बीक बिल के लिए, इस वजह से। और साइट्स का जो आपका है, जो एक और कन्वेंशन ऑफ जो international trade in endangered species आपका प्रिवेंट करती है, रेगुलेट करती है, उसके अपेंडिक्स वन में इसको इंक्लूड करा गया है। तो यही मेन दो चीज़ें हैं। और इसकी अगर लेगेसी देखा जाए तो यही है कि मैंने बताया कितनी प्यारी सी, कलरफुल सी, इतनी अट्रैक्टिव सी बर्ड है ये। इसी चक्कर में बहुत सारे कल्चर्स में इसको मतलब एक होता है ना कि इसको प्लेस दी गई है। जैसे अगर हम केरला की बात करें और अरुणाचल की बात करें, अरुणाचल प्रदेश की बात करें, तो वो स्टेट बर्ड है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत कम ही जगह लोगों को पता चलेगा और इस पर मुझे काफ़ी उम्मीद है कि स्टेट एग्जाम UPSC में यहाँ पे कंफ्यूज करेंगे। तो केरला और अरुणाचल प्रदेश की ये स्टेट बर्ड तो है, पर नागालैंड का क्या है जी? नागालैंड में तो बल्कि HORNBILL FESTIVAL भी होता है, बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट पॉइंट है कि आप लोग पक्का उसे मार्क करेंगे। हो सकता है UPSC तीन ऑप्शन दे देंगी कि जी आपका केरला हो गया, वो सॉरी अरुणाचल प्रदेश हो गया, और आपका नागालैंड हो गया और फिर उसका हो गया केरला हो गया, उसमें से करेक्ट मार्क करना है, तो आप नागालैंड तो पक्का मार्क करेंगे, तो वहीं पे आप गलत हो जाओगे। So it is not a state bird of Nagaland, although the HORNBILL FESTIVAL is celebrated in Nagaland every year. Nagaland की जो स्टेट बर्ड है वो है ब्लाइथ्स ट्रैगोपान, ब्लाइथ्स ट्रैगोपान, ये इसकी स्टेट बर्ड है। ये याद करना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ये याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि नागालैंड की स्टेट बर्ड ग्रेट हॉर्नबिल नहीं है। इनफैक्ट जो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी है, बी एन एच एस, बर्ड्स के लिए जिसने बहुत ज्यादा काम करा है, उसका लोगो भी ग्रेट हॉर्नबिल ही है, बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी, ठीक है। और अगर कल्चरल एस्पेक्ट में देखें तो इस तरीके से कि ऐसे नागालैंड वॉरियर कैप जैसे होती है, हॉर्नबिल वॉरियर कैप होती है, वो नागालैंड के रीजन में होती है, जिसमें the cap features a hornbill beak segment and consist of number of hornbill feathers. जितने ज्यादा फेदर होते हैं उसका मतलब होता है उतना ज्यादा इंसान ने सक्सेस अचीव करा है। तो ये आपकी हॉर्नबिल वॉरियर कैप है। तो फ्रेंड्स ये था लेक्चर मेरा HORNBILL FESTIVAL पे और ग्रेट हॉर्नबिल के ऊपर। आई होप आपको लेक्चर अच्छा लगा हो। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो then do like it, share it and subscribe to the channel of A-Cube IAS. बहुत सारे social media प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल हैं हम, तो if you have any query then please feel free to connect me. I am Deepak Singh and my team members at A-Cube IAS. So friends, this is Deepak Singh on behalf of A-Cube IAS. Bye, thank you.